हेलो एवरीवन, क्या आप दिवाली में गुलाब जामुन बना बना के थक चुके हो? तो चलो आज बनाते हैं बहुत ही स्वादिष्ट और आसान मिठाई, वो भी बस 10 मिनट में। इसके लिए आपको पैन में एक कप चीनी लेना होगा और उसी कप से एक कप पानी। उसमें डालना है आपको दो इलायची इस तरह से तोड़ के और कुछ केसर के दाने। इसे आपको चीनी गलने तक दो से तीन मिनट तक बॉईल करना है। देखो चीनी गल चुका है तो हमारा चाशनी बनके रेडी हो गया है। इसे उतार लेंगे और अब आपको ब्रेड लेना है। ब्रेड को आपको जो शेप पसंद हो आप उस शेप के अकॉर्डिंग उसे कट कर लेना। मैं इसे इस तरह से चार टुकड़े में कट कर रही हूँ। आपको इसी तरह से सारे ब्रेड को कट कर लेना है। अब देखो तेल अच्छे से गर्म हो गया तो मैं उसमें ब्रेड को डाल के उसे अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करूँगी। आपको इसे उलट पलट के अच्छे से फ्राई करना है। देखो अब ये गोल्डन ब्राउन हो चुका है तो अब आपको इसे निकाल लेना है। जितना Oil आप निकाल सको उस तरह से साइड करके निकाल लेना और उसके बाद उसे चाशनी में डाल देना। आपको चम्मच की मदद से ब्रेड को अच्छी तरह से चाशनी में डुबो करके निकाल लेना है। इसे गुलाब जामुन की तरह इसमें छोड़ मत देना। बस हमारा टेस्टी टेस्टी मिठाई बनके रेडी हो गया है, वो भी बस मिनटों में। इसे बहुत ही सिंपल है बनाना और खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। बस आपको इसे अब थोड़ा सा पिस्ता के साथ डेकोरेट कर देना है और बस डाइनिंग टेबल में जाके रख दो और मज़े से दिवाली का मज़ा उठाओ। Thank you for watching everyone and don't forget to like, share and subscribe. See you in the next video. Till then, take care. Bye bye.